नमस्कार दोस्तों, शुभ सायंकाल, शुभ संध्या, good evening to all of you. आप सभी का स्वागत है, आप सभी का welcome है bihar adda247 पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं जबरदस्त तरीके से अपने सेशन का और देखते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। और मैं आपको बता दूं, आज से स्टार्ट हो रहा है जनक बैच, शाम सात बजे से साढ़े आठ बजे तक मेरी पेड क्लास है। तो जितने साथी, जितने भी साथियों को जुड़ना है, नहीं जुड़े अभी तक, तो जनक बैच Social Science की आज शुरुआत हो रही है दोस्तों, और म्यूजिक की भी आज से ही शुरुआत हो रही है, तो आप लोग जुड़ सकते हैं। अगर बैच से नहीं जुड़े हैं तो coupon code Y seven two eight coupon code का इस्तेमाल करते हुए। ये आपका जनक बैच स्टार्ट आज से कितने बजे, टाइमिंग मैं बता देता हूं आप लोगों को। टाइमिंग है इसकी seven thirty P M, seven P M to seven P M to eight thirty P M, ठीक है ना। डेढ़ घंटे की क्लास होने वाली है Social Science, सामाजिक विज्ञान की S T T complete foundation batch है आपका। सामाजिक विज्ञान के जितने भी सा, साथी हैं, जितने भी अभ्यर्थी हैं जो अभी तक एस टी टी क्वालिफाई नहीं किए हैं, तो जब तक आप एस टी टी क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तब तक आप अगस्त में होने वाली परीक्षा, जो होने वाली परीक्षा है, उसमें आप एलिजिबल यानी योग्य नहीं होंगे। तो आप सभी को क्या करना है, इस को क्वालिफाई करना है। अगस्त में होने वाला है T R E, T R E three point O, यानी तीसरा फेज होने वाला है टीचर रिक्रूटमेंट का। और हाल ही में एक आ, जानकारी दिया के के पाठक जी ने कि लगभग एक लाख से ज़्यादा वैकेंसी आने वाली है, लगभग एक लाख तक वैकेंसी फिर अगस्त में आ, मतलब एग्जाम होने वाला है आपका, अगस्त में एग्जाम होगा। तो आप सभी लोग अभी से ही लग जाइए, ठीक है। चलिए, तो पहला सवाल यहां पर आपके सामने है। पहला सवाल क्या कह रहा है, ऐतिहासिक शेरशाह सूरी मार्ग को दिल्ली और रिक्त स्थान के बीच राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक कहा जाता है। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक कहां से स्टार्ट होता है? दिल्ली से स्टार्ट होता है, और किस शहर तक लगभग ये आ, पहुंचता है, कहां तक जाता है? जालंधर तक, चंडीगढ़, लुधियाना या फिर अमृतसर। चार ऑप्शन हैं, जल्दी से बिल्कुल रैपिड फायर करने वाले हैं हम लोग, बहुत सारे क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो इसका आंसर डी हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब अमृतसर। ये देख सकते हैं नई दिल्ली से स्टार्ट होकर के पंजाब के अमृतसर तक नेशनल हाईवे ये गुजरता है। नेक्स्ट, संविधान की आवश्यकता किस लिए है? सरकार के निर्माण के लिए, समाज के विभिन्न लोगों में समन्वय स्थापित करने के लिए, सरकार की शक्तियों पर सीमा सीमा लगाने के लिए, या फिर उपरोक्त सभी। हमें संविधान की जरूरत क्यों पड़ती है, यह सवाल पूछा जा रहा है आपसे, जल्दी से जवाब दें। चार ऑप्शंस आपके सामने दोस्तों, तेजी के साथ कमेंट करके बताएं क्या हो जाएगा इसका जवाब। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी, बिल्कुल सब सही जवाब है, उपरोक्त सभी। संविधान की आवश्यकता क्यों, तो उपरोक्त सभी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसके लिए लेखा यानी कैग द्वारा ऑडिट नहीं किए जाते? कैग किसका ऑडिट नहीं करता है? म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, राज्य सरकार, सरकारी कंपनी या फिर केंद्र सरकार? चलिए जल्दी से बताएं, कैग के बारे में सवाल है, कैग किसका ऑडिट नहीं करता है? चार सवाल पूछा जा रहा है आपसे, चार ऑप्शंस हैं आपके सामने। ये सवाल है कैग से रिलेटेड है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक से संबंधित सवाल है। अगर बात किया जाए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में किस अनुच्छेद में जानकारी मिलती है, अनुच्छेद हो जाएगा 148, अनुच्छेद 148 में। और ये किसका किसका लेखा करता है, ऑडिट करता है? राज्य सरकार का करेगा, सरकारी कंपनियों करेगा, केंद्र सरकार करेगा, लेकिन म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का नहीं करता है। तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, भारत का संसदीय ढांचा किस देश के संविधान से लिया गया है? Japan, England, France, Germany. संसदीय ढांचा यानी पार्लियामेंट्री जो सिस्टम है वो किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है? जापान से, इंग्लैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से, फ्रांस से या फिर जर्मनी से? जल्दी बताएं सभी लोग। पार्लियामेंट्री सिस्टम हमारे देश में जो पार्लियामेंट्री सिस्टम संविधान में अपनाया गया है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा इंग्लैंड यानी ब्रिटेन, यूके से लिया गया है पार्लियामेंट्री सिस्टम। और इसके अलावा rule of law, rule of law यानी विधि का शासन कहाँ से? तो यहीं से। इसके अलावा सिंगल सिटीजनशिप, एकल नागरिकता कहाँ से? तो ये सब इंग्लैंड या ब्रिटेन से लिया गया है, यूनाइटेड किंगडम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौरमंडल में नीचे दिए गए ग्रहों में से कौन सा ग्रह सूर्य से सर्वाधिक दूरी पर स्थित है? हमारे सोलर सिस्टम में ऐसा कौन सा ग्रह है जो सूर्य से सबसे ज्यादा दूरी पर है? अगर सबसे नजदीक की बात करते हैं तो बुध हो जाता है। मरकरी, मरकरी जो है वो सबसे नियरेस्ट है, लेकिन सवाल है सबसे दूर कौन सा ग्रह स्थित है? तो आपको मैंने फॉर्मूला बताया था M V E M J S U N. सबसे लास्ट में कौन सा हो जाएगा? N, N for Neptune, Neptune हो जाएगा सबसे लास्ट में, यानी वरुण बिल्कुल सही है। सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यहां पर देख सकते हैं आपका ये हमारे सोलर सिस्टम में सूर्य है, सूर्य में सबसे पहले मरकरी, फिर वीनस, फिर अर्थ, फिर मार्स, फिर Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. और जुपिटर तथा मार्स के बीच में ये जो पट्टी देख रहे हैं ये एस्टेरॉइड यानी क्षुद्र ग्रह की पट्टी भी स्थित है। क्षुद्र ग्रह की पेटी कहां पर? तो जुपिटर और आ, मार्स के बीच में स्थित है। Next question, the solar eclipse occurs when, सौर ग्रहण तब लगता है जब सूर्य और चंद्रमा के बीच कोई क्षुद्र ग्रह आ जाता है, चंद्रमा सूर्य से बहुत दूर चला जाता है, सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी के बीच आ जाता है, या फिर चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच आ जाता है। सौर ग्रहण सोलर इक्लिप्स की घटना कब देखने को मिलती है, सवाल ये पूछा जा रहा है आपसे। तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा डी, यानी जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में आ जाता है। तो ये है चंद्रमा दोस्तों, जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में आ जाता है तो चंद्रमा की छाया पड़ती है पृथ्वी पर, और जहां पर छाया पड़ेगी उसे ही सौर ग्रहण बोला जाता है, सोलर इक्लिप्स बोला जाता है। इस फिगर के द्वारा आप लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, How many degrees does the earth rotate about own axis in one hour? पृथ्वी अपनी ही धुरी पर एक घंटे में कितने डिग्री घूमती है? एक घंटे में पृथ्वी कितने डिग्री घूमेगी? आप लोग जानते हैं 24 घंटे में पृथ्वी अपना एक पूरा चक्कर पूरा कर लेती है। 24 आवर्स में पूरा एक चक्कर यानी 360 डिग्री घूम जाती है। तो एक घंटे में कितना घूमेगी? तो एक घंटे में घूमने के लिए इसको क्या कर देंगे, 360 अपान 24, कितना आंसर आ जाएगा? अगर ये गलत हो गया, यहाँ पर देखिए 360 डिग्री, ठीक है, और 24 घंटे को आप मिनट में अगर चेंज करेंगे तो चौदह चौदह सौ चालीस मिनट बराबर 360 डिग्री, ठीक है। और यहाँ से अगर एक डिग्री का हम निकालेंगे तो चौदह सौ चालीस, चौदह सौ चालीस बटे तीन सौ साठ हो जाएगा, 360। इसको आप काटेंगे तो कितना आ जाएगा, 4, यानी 1 डिग्री, एक डिग्री घूमने में 4 मिनट का समय लेती है। तो 15 से दोनों तरफ मल्टीप्लाई करेंगे 15 से, तो 15 डिग्री बराबर 60 मिनट के 15 चौको 60 मिनट यानी एक घंटा। एक घंटे में कितने डिग्री घूमेगी? तो 15 डिग्री पृथ्वी रोटेट करती है। डी बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। क्या होगा सही? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल है, the Tropic of Cancer does not pass through which of the following Indian state? कर्क रेखा निम्न में से किस भारतीय राज्य से होकर नहीं गुजरती है? मिजोरम, गुजरात, त्रिपुरा, महाराष्ट्र। कर्क रेखा की बात किया जाए तो कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को क्या बोलते हैं दोस्तों? तो कर्क रेखा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोला जाता है, कर्क रेखा बोला जाता है। कर्क रेखा भारत के 8 राज्यों से गुजरती है। 8 राज्य कौन कौन से हो जाएंगे? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ये 8 स्टेट हैं जहां से होकर गुजरती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो महाराष्ट्र से होकर नहीं गुजरेगी, तो डी बिल्कुल सही है। फिगर के द्वारा आप लोग देख सकते हैं ये साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा गुजरात, फिर राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, टोटल कितने? तो टोटल 8 स्टेट्स यानी 8 राज्यों से होकर के गुजरेगी। Next, the physics phenomenon when the in polar regions like Alaska and northern Canada a splendid display of colours in seen in the sky is called. Alaska और उत्तरी कनाडा जैसे ध्रुवीय क्षेत्रों में होने वाली भौतिकी घटना जिसमें आसमान में रंगों का एक शानदार प्रदर्शन देखने को मिलता है, क्या कहलाते हैं? Aurora borealis, star shower, active galactic nucleus या स्टार्स इंस्ट्रिक्ट, इंस्ट्रिंसिक ल्यूमिनोसिटी, तारे की आंतरिक चमक। क्या होता है दोस्तों? तो ये ऑरोरा बोरियालिस, ऑस्ट्रेलिस और बोरियालिस। ऑरोरा बोरियालिस उत्तर ध्रुवीय ज्योति, ऑस्ट्रेलिस दक्षिण ध्रुवीय ज्योति, ठीक है। यहां पर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस प्रकार घटना देखने को मिलती है, पूरा बिल्कुल रंग बिरंगा आसमान, कहां पर? ध्रुवों पर, ऑरोरा, ऑस्ट्रेलिस और बोरियालिस। नेक्स्ट, वर्ष के किस दिन पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर, जिसे उपसौर भी कहा जाता है, होती है? 19 अगस्त, 23 अक्टूबर, 12 मई या 4 जुलाई। उपसौर और अपसौर आपने पढ़ा होगा दोस्तों।
उपसौर और अपसौर आपने पढ़ा होगा। तो जब पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर होती है तो उसे हम बोलते हैं अपसौर, और ये 4 जुलाई को होती है। ये घटना कब होती है दोस्तों? 4 जुलाई को। यहाँ पर देखिए ये पृथ्वी का सबसे नजदीकी बिंदु, सबसे दूर, या सॉरी सबसे दूर हो जाएगा और सबसे नियर यहाँ पर, ठीक है। तो अपसौर और उपसौर क्लियर। सबसे दूर कहां पर होगी, कब होगी? 4 जुलाई को। नेक्स्ट, खाद्य श्रृंखला की प्रत्येक कड़ी क्या कहलाती है? उत्पादन स्तर, खाद्य स्तर, पोषण स्तर या अवशोषण स्तर। खाद्य श्रृंखला यानी प्रोड्यूसर्स अगर हम स्टार्ट करेंगे, उत्पादक से स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले उत्पादक होता है, फिर प्राथमिक उपभोक्ता होता है, प्राइमरी कंज्यूमर्स, फिर द्वितीयक उपभोक्ता सेकेंडरी कंज्यूमर्स, फिर तृतीयक उपभोक्ता टर्सरी कंज्यूमर्स, और हर स्तर पर प्रथम पोषण स्तर ही होता है। क्या होता है? प्रथम पोषण स्तर, द्वितीय पोषण स्तर, तृतीय पोषण स्तर। तो इसको पोषण स्तर, न्यूट्रिशन लेवल बोलते हैं। यहाँ पर फिगर के द्वारा आप लोग देख सकते हैं। फर्स्ट अगर हम देखें ट्रॉपिक लेवल तो ये उत्पादकों को बोला जाता है, प्रोड्यूसर्स को बोला जाता है, प्राथमिक उपभोक्ताओं को सेकेंड ट्रॉपिक लेवल बोला जाता है, और इसी प्रकार से बढ़ता जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट, अगला, तो नाचने वाला हिरन भारत के किस प्रदेश में पाया जाता है? जल्दी सभी लोग बताएं, क्या हो जाएगा आंसर? नाचने वाला हिरन, डांसिंग डियर, जिसे संगाई के नाम से जाना जाता है दोस्तों, संगाई के नाम से, और ये देखने को मिलता है हमें केबुल लामजाओ में। कहां पर? केबुल लामजाओ में देखने को मिलता है। और केबुल लामजाओ कहां पर स्थित है? लोकटक लेक पर। विश्व का एकमात्र तैरता हुआ वन्य जीव अभ्यारण्य या राष्ट्रीय उद्यान लोकटक झील कहां पर? मणिपुर। क्या हो जाएगा? मणिपुर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। मणिपुर में स्थित है केबुल लामजाओ, डांसिंग डियर यहीं पर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट, मत्स्यन किस प्रकार की आर्थिक क्रिया है? फिशरीज जो है वो किस इकोनॉमिक सेक्टर का पार्ट हो जाएगी? प्राथमिक, चतुर्थक, तृतीयक या फिर द्वितीयक? क्या होगा आंसर? सभी लोग जल्दी से बताएं और एक बार सेशन को शेयर कर दें, लाइक कर दें, जिससे कि सभी साथी जुड़ पाए क्लास में। मणिपुर में पाए जाते हैं, बिल्कुल सही जवाब। मत्स्य फिशरीज, फिशरीज आता है किसमें? तो प्राइमरी सेक्टर में आता है। इकोनॉमी के तीन सेक्टर्स होते हैं दोस्तों। सेक्टर ऑफ इंडियन अगर इकोनॉमी देखें, इंडियन छोड़ दीजिए, इकोनॉमी देखिए तो प्राइमरी सेक्टर में क्या क्या, एग्रीकल्चर, डेयरी, फिशिंग, फॉरेस्ट्री, ये सारी चीजें आती हैं। सेकेंडरी सेक्टर में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बोलते हैं इसको, इंडस्ट्रीज आती हैं इसमें, और टर्सरी सेक्टर को सर्विस सेक्टर बोलते हैं, इसमें डॉक्टर, इंजीनियर, ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन, ये सारी बातें इसमें आती हैं। तो primary, secondary and tertiary sector of economy. Next, Bharat में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा निम्नलिखित में से कौन सी होती है? जब ग्रीष्मकालीन जो मानसून आता है, भारतीय मानसून जब आता है तो उसकी दिशा क्या होती है? हवाओं की दिशा क्या होती है दोस्तों? तो हवाओं की दिशा अगर आप देखेंगे तो पाएंगे कि दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर, ये देखिए दिशा कैसी होती है, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर ये हवाएं चलती हैं। तो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व, डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। फिगर के द्वारा आप लोग देख भी सकते हैं।
ये देखिए हवाओं की दिशा कैसी होती है? दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व। इसी को भारतीय मानसून बोला जाता है, जो कि गर्मी में यानी ग्रीष्मकाल में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जलाशय चंबल नदी पर बना हुआ है? नागार्जुन सागर, बिंद सागर, रिहंद, राणा प्रताप सागर। तो चंबल नदी की बात किया जाए तो आप लोग जानते हैं जनापाव की पहाड़ी से निकलती है। कहां से? जनापाव की पहाड़ी से निकलती है दोस्तों। जनापाव की पहाड़ी कहां पर स्थित है? इंदौर, मध्य प्रदेश के पास में, और जाकर के इटावा के पास में, यूपी के इटावा जिले में यमुना से मिल जाती है। किससे मिल जाती है? यमुना से। इस पर जो टोटल जलाशय हैं वो कौन कौन से हैं? गांधी सागर है, बांध भी कह सकते हैं, गांधी सागर कहां पर? मध्य प्रदेश में। जवाहर सागर कहां पर? राजस्थान में। राणा प्रताप राजस्थान, कोटा बैराज राजस्थान। तो इसमें सही जवाब क्या हो जाएगा? D will be the right answer, D बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? सवाल पूछा गया था इस बार टीचर रिक्रूटमेंट में। एटलस पर्वत कहां पर स्थित है, किस महाद्वीप में? एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, यूरोप। तो एटलस पर्वत के बारे में बातचीत हो रही है दोस्तों, और एटलस पर्वत कहां पर? तो अफ्रीका कंटिनेंट में स्थित है। चाहे एंटी एटलस हो, हॉट एटलस हो, ये सारे एटलस आप देखेंगे तो उत्तरी अफ्रीकी देशों में पाए जाते हैं, खासतौर पर मोरक्को, अल्जीरिया, ट्यूनीसिया, लीबिया, यहां पर आपको देखने को मिल सकते हैं। ट्यूनीसिया तक लगभग देखने को मिलेंगे। ये एटलस पर्वत है, ठीक है, कहां पर? Africa continent. नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी जल्दी आंसर बताना है, बिल्कुल तेजी के साथ बढ़ते हुए चलेंगे हम, रैपिड फायर देख रहे हैं। नागरिक और सरकारों के बीच हुए किसी विवाद का अंतिम निर्णय कौन करता है? अगर नागरिक या सरकार के बीच कोई विवाद होता है तो उसका अंतिम निर्णय कौन करेगा? उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय, जिला न्यायालय या फिर इनमें से कोई नहीं? जल्दी से बताएं आंसर अपना, तेजी के साथ सभी लोग आंसर बताएंगे, क्या हो जाएगा आंसर? नागरिकों और सरकारों के बीच अगर विवाद हो जाए सीधे सीधे तो उसका निपटारा कौन करेगा? आर्टिकल 131 अनुच्छेद 131 में जो मूल क्षेत्राधिकार देता है के बारे में बातचीत करता है, किसका? मूल क्षेत्राधिकार सर्वोच्च न्यायालय का। तो बी आंसर बिल्कुल सही है। अगर केंद्र केंद्र सॉरी केंद्र वर्सेस राज्य हो जाए या केंद्र वर्सेस केंद्र शासित प्रदेश हो जाए या राज्य वर्सेस राज्य हो जाए, राज्य वर्सेस राज्य, या फिर नागरिक और सरकार में सीधा पंगा हो जाए या विवाद हो जाए, तो इन सभी का निपटारा कौन करता है? तो केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट। केवल कौन करेगा? सुप्रीम कोर्ट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंसर बताएं। मुद्रास्फीति का मतलब क्या है? वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य में वृद्धि करना है, मांग के बढ़ने पर आपूर्ति का बढ़ना, वस्तुओं और सेवाओं के सामान्य मूल्य में सतत वृद्धि या उपरोक्त सभी। मुद्रास्फीति को इन्फ्लेशन के रूप में जानते हैं या फिर इसको आम बोलचाल की भाषा में महंगाई भी बोला जाता है। तो महंगाई का मतलब क्या होता है? महंगाई में वस्तुओं और सेवाओं की कीमतें बढ़ जाती हैं, वस्तुओं और सेवाओं के प्राइसेस जो है वो बढ़ जाते हैं। क्या बढ़ते हैं? कीमतें बढ़ती हैं, इसी को महंगाई बोलते हैं। तो प्राइसेस बढ़ना, वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य में वृद्धि को ही मुद्रास्फीति बोला जाता है। ए ऑप्शन बिल्कुल आपका क्लियर है, बिल्कुल सही। नेक्स्ट, लघु हिमालय स्थित है किसके बीच में? ट्रांस हिमालय, महान हिमालय, शिवालिक और महान हिमालय, ट्रांस हिमालय और शिवालिक, या फिर शिवालिक और बा हिमालय। जल्दी से बताएं अपना आंसर क्या हो जाएगा, तेजी के साथ जल्दी से। संजू गुप्ता जी, विभा कुमारी, पुष्पा कुमारी, किरण कुमार, सुरेंद्र कुमार, नूर सबा बेगम, जबरदस्त आंसर। क्या आंसर हो जाएगा? तो ये स्थित दोस्तों शिवालिक और ग्रेट हिमालय के बीच में लघु हिमालय। देख सकते हैं आप लोग, काराकोरम लद्दाख, ये दोनों किसका पार्ट है? तो ये दोनों ट्रांस हिमालय का पार्ट है। ट्रांस हिमालय, जास्कर और ग्रेट हिमालय एक साथ, पीर पंजाल, धौलाधर, मसूरी नागटिब्बा और महाभारत, ये हो जाएगा आपका लघु हिमालय और नीचे शिवालिक हिमालय। तो लघु हिमालय किसके बीच में? शिवालिक और ग्रेट हिमालय के बीच में स्थित है। नेक्स्ट, हिमालय पार की नदियां हैं, the rivers across the Himalayas are. तीन तीन नदियों के जोड़े के बारे में सवाल है, जोड़ा दिया गया है, आपको बताना है कि हिमालय के पार से कौन सी नदियां निकलती हैं, स्रोत हिमालय के पार स्थित है। जल्दी से बताएं क्या होगा आंसर, जल्दी से बिल्कुल तेजी के साथ बताना है आप सभी को। तो हिमालय पार की नदियों के बारे में बातचीत हो रहा है। गंगा यहां पर लिखा है, गंगा चूंकि गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती, हिमालय के पार्ट हो जाएगी, गलत हो गया। ब्रह्मपुत्र, सिंधु, सतलज तीनों सही हैं, बी ऑप्शन हो जाएगा। ब्रह्मपुत्र सिंधु गंगा हो गया, गंगा गलत हो गया, तो यानी बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। ब्रह्मपुत्र कहां से निकलती है? तो ब्रह्मपुत्र निकलती है चेम यांग दुंग ग्लेशियर से, चेम यांग दुंग हिमनद से निकलती है। इंडस रिवर कहां से निकलेगी? सिंधु नदी मानसरोवर झील से। और सतलज नदी कहां से निकलती है? तो ये निकलती है राक्षस ताल से। और ये तीनों कहां पर स्थित हैं? तिब्बत में। तीनों कहां पर स्थित दोस्तों? तिब्बत में स्थित हैं, इसलिए आपका सही जवाब हो जाएगा बी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। नेक्स्ट, अगला सवाल है, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थान क्रमशः स्थित है नेपाल, तिब्बत में, तिब्बत सिक्किम, उत्तर प्रदेश तिब्बत या उत्तराखंड और तिब्बत। बात हो रही है गंगा की, तो गंगा को उत्तराखंड लगाइए, गंगोत्री ग्लेशियर्स निकलती है। ब्रह्मपुत्र चेमयांगदुंग तिब्बत में स्थित है, तो डी ऑप्शन आपका यहां पर सही हो जाएगा। ठीक है, गंगा और ब्रह्मपुत्र कहां पर? तो उत्तराखंड और तिब्बत, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट, जल्दी जल्दी बताना है आंसर अपना। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली का निर्माण करने वाली कौन सी नदी है? कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, ब्रह्मपुत्र। जल्दी जल्दी सभी लोग बताएं आंसर क्या हो जाएगा। बात करेंगे कृष्णा की तो महाबलेश्वर से निकलती है। कहां से? महाबलेश्वर से निकलती है, पश्चिमी घाट के। बात करेंगे कावेरी की तो ब्रह्मगिरी की पहाड़ी से निकलती है। कहां से? ब्रह्मगिरी की पहाड़ी से निकलती है, कर्नाटक के ब्रह्मगिरी की पहाड़ी से। गोदावरी बात करते हैं त्र्यंबक की पहाड़ी से। कहां पर? त्र्यंबक की पहाड़ी महाराष्ट्र। और ब्रह्मपुत्र आपने देख ही लिया, चेमयांग दुंग ग्लेशियर, चेमयांग दुंग ग्लेशियर। और असम में विश्व के सबसे बड़े नदी द्वीप का निर्माण यानी माजुली द्वीप का निर्माण करने वाली कौन सी नदी हो जाएगी? ब्रह्मपुत्र, जिसे तिब्बत में सांगपो या यारलुंग जांगपो के नाम से जाना जाता है। सांगपो या यारलुंग जांगपो, यारलुंग जांगबो, ठीक है। तिब्बत में दिहांग अरुणाचल प्रदेश में बोला जाता है, एपी में। ब्रह्मपुत्र असम में बोला जाता है, ब्रह्मपुत्र असम में। और जमुना बोला जाता है, जमुना बांग्लादेश में। ये सब इसी नदी के अलग अलग क्षेत्रों में नाम है ब्रह्मपुत्र। नेक्स्ट, यहां पर देख सकते हैं माजुली आइलैंड का निर्माण कैसे हुआ। तो ब्रह्मपुत्र की दो धाराओं के बीच एक आइलैंड बन गया जिसे माजुली आइलैंड के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। महाद्वीपीय सॉरी प्रायद्वीपीय भारत की निम्न नदियों में से कौन शेष तीन से विशिष्ट रूप से भिन्न है? नर्मदा, कावेरी, कृष्णा, गोदावरी। अगर बात करेंगे विशाल जी पेड क्लास की, तो पेड क्लास में syllabus के अकॉर्डिंग थ्योरी चलती है, ठीक है। वाईटी पर सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस होती है। अगर आप सोचेंगे वाईटी के माध्यम से आप पूरे syllabus को पूरे अच्छे तरीके से पढ़ पाएंगे तो ये काफ़ी कठिन काम है। पेड और वाईटी दो अलग चीज़ें हैं। पेड क्लास में हम थ्योरी पर काम करते हैं, थ्योरी पढ़ाते हैं और ऐसा पढ़ाते हैं syllabus के अकॉर्डिंग बिल्कुल आपके। वाईटी तो बस प्रैक्टिस करने के लिए है, ठीक है। डिस्कस मैं करता हूं, चूंकि आज मैं रैपिड फायर बिल्कुल लेके आया हूं, ढाई सौ प्रश्न हम देखने वाले हैं और जल्दी जल्दी कर पाएंगे तभी देख पाएंगे, ठीक ना। अभी बैच के बारे में बाद में बताऊंगा वीरेंद्र जी, कैसे बैच परचेज करेंगे बाद में बताया जाएगा। तो ये प्रायद्वीपीय भारत निम्न में से कौन से तीन से विशिष्ट रूप से भिन्न है? नर्मदा कहाँ गिरती है? गल्फ ऑफ खंभात, खंभात की खाड़ी में गिरती है। कावेरी, कृष्णा और गोदावरी तीनों बे ऑफ बंगाल यानी बंगाल खाड़ी में गिरती हैं, तो नर्मदा थोड़ा सा भिन्न हो जाएगी, नर्मदा बिल्कुल सही, ए ऑप्शन। नेक्स्ट, भारत में विशालतम लेगून निम्न में से कौन सा है? Vembanad lagoon, Chilka lagoon, Pulicat lagoon या फिर कोल्लेरू लेगून? जल्दी बताएं। सबसे विशालतम लेगून, लेगून भी क्या होती है? खारे पानी की झील होती है, खारे पानी की झील होती है जिसका निर्माण समुद्र के द्वारा होता है, ठीक है। और सबसे बड़ी खारे पानी की झील भारत की कौन सी है दोस्तों? तो चिल्का झील हो जाएगी। चिल्का झील कहां पर? ओडिशा के तट पर, ओडिशा, ठीक है, ओडिशा के तट पर स्थित है चिल्का लेक। और पुलिकट की बात किया जाए, पुलिकट दूसरी सबसे बड़ी लेगून हो जाएगी, दूसरी सबसे बड़ी लेगून, दूसरी सबसे बड़ी लेगून हो जाएगी। और इसका ये इसकी लोकेशन देखें तो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बॉर्डर पर स्थित। नेक्स्ट, नागरिक और सरकारों के बीच हो चुका है। कौन सा सुमेलित नहीं है पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? लोकटक झील मणिपुर, सांभर राजस्थान, लोनार महाराष्ट्र, हुसैन सागर कर्नाटक। जल्दी से बताएं कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है, तेजी के साथ बताएं सभी लोग।
इसका सही आंसर हो जाएगा हुसैन सागर कर्नाटक में नहीं है, बल्कि हुसैन सागर तेलंगाना में है। कहां पर? तेलंगाना में स्थित है। उस्मान सागर भी तेलंगाना में स्थित है। उस्मान सागर, हुसैन सागर दोनों। बाकी लोकटक मणिपुर, सांभर राजस्थान, लोनार महाराष्ट्र। बिल्कुल सही जवाब डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, भारत के कोरोमंडल तट सर्वाधिक वर्षा होती है, कब होती है कोरोमंडल तट पर? कोरोमंडल कोस्ट की लोकेशन आप देखेंगे तो कृष्णा के डेल्टा से लेकर कन्याकुमारी से लेकर कृष्णा के डेल्टा तक कोरोमंडल कोस्ट है और यहीं पर तमिलनाडु, जहां पर लौटते हुए मानसून से सबसे ज्यादा वर्षा होती है। तो अगर शहर पूछा जाए चेन्नई, और लौटता हुआ मानसून कब, तो अक्टूबर नवंबर के महीने में होता है। तो D is the right answer, option D बिल्कुल सही हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, यहां पर आप लोग देख सकते हैं, अगर बात करें गुजरात वाले तट की, इसको काठियावाड़ तट बोलते हैं, कोंकण कोस्ट बोलते हैं दोस्तों, मुंबई से लेकर के कर्नाटक वाले तट को, ठीक है। अगर बात करेंगे केरल वाले तट को तो मालाबार कोस्ट के नाम से जाना जाता है, कोरोमंडल कोस्ट बोला जाता है कन्याकुमारी से कृष्णा का जो डेल्टा है आंध्र प्रदेश में वहां तक, आंध्र प्रदेश में कृष्णा डेल्टा से महानदी के डेल्टा तक बोला जाता है उत्तरी सरकार तट बोला जाता है। क्या बोलते हैं? उत्तरी सरकार तट बोलते हैं। और केवल उड़ीसा के तट को बोला जाता है उत्कल कोस्ट, उत्कल तट बोला जाता है। तो ये प्रमुख तट हैं, तटों के नाम हैं, इनको भी आप लोग जानते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्वी ढलानों की तुलना में पश्चिमी घाटों की पश्चिमी ढलान घने जंगल से क्यों ढकी हुई है? पूर्वी ढलानों की तुलना में पश्चिमी घाट की बात हो रही है, पश्चिमी घाट की बात हो रही है। अब पश्चिमी घाट पर कह रहा है पूर्वी ढाल पर यहाँ पर कम वन पाए जाते हैं और पश्चिमी घाट पर अधिक वन पाए जाते हैं, अधिक वन यहाँ पर कम वन पाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि जब हवाएं आती हैं, मानसून आता है, तो सबसे ज़्यादा पश्चिमी ढलानों पर ही वर्षा होगी, यहाँ पर वर्षा सबसे ज़्यादा होगी, इसलिए सबसे ज़्यादा वनस्पतियाँ और सबसे ज़्यादा वन भी देखने को यहीं पर मिलता है। कारण क्या है? अधिक वर्षा का होने का, अधिक वर्षा होने का कारण इसके पीछे जिम्मेदार। इसका आंसर बताएं सभी साथी। भारत के उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल कौन बनाता है? इलेक्टोरल कॉलेज जो है, यानी उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन कौन से लोग भाग लेते हैं। तो अगर उपराष्ट्रपति यानी वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन की बात किया जाए तो संसद के सभी सदस्य भाग लेंगे, संसद के सभी सदस्य भाग लेते हैं। संसद के सभी सदस्य का मतलब है लोकसभा का सभी सदस्य और राज्यसभा के सभी सदस्य उपराष्ट्रपति को वोट करते हैं, चाहे मनोनीत हो या हो इलेक्टेड यानी निर्वाचित हो, सब लोग भाग लेंगे। तो संसद सदस्य और विधानसभाओं केवल संसद के सदस्य में भाग लेते हैं, विधानसभा के सदस्य भाग नहीं लेते हैं उपराष्ट्रपति के इलेक्शन में। और राष्ट्रपति के इलेक्शन में विधानसभाओं के भी सदस्य भाग लेते हैं, निर्वाचित सदस्य उसमें भाग लेते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? ये सवाल हो चुका है, आगे बढ़ेंगे।
निम्नलिखित में से कौन सी दक्कन पठार की मुख्य फसल है? दक्कन प्लेट्यू की मुख्य फसल क्या हो सकती है? दक्कन प्लेट्यू पर यानी दक्कन के पठार पर जो मिट्टी पाई जाती है उसे ब्लैक सॉइल बोलते हैं, काली मिट्टी बोलते हैं। या इसी काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से? रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है। और इस रेगुर मिट्टी या काली मिट्टी में सबसे ज्यादा उत्पादन होता है कपास का। इसका कॉटन का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होता है। तो कपास बिल्कुल सही हो जाएगा, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की प्रांतीय संविधान सब समिति के अध्यक्ष कौन थे? सवाल पूछा जा रहा है आपसे, जल्दी बताएं। Deepak Kartik, Surendra Kumar, Vibha Kumari, Aziza Azmi, Soni Kumar, Saurabh Raj. D option, very good. इसका आंसर बताएं जल्दी से, क्या होगा आंसर? प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष पूछ रहे हैं, प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल, बिल्कुल सही जवाब है, सरदार वल्लभ भाई पटेल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगर संघ शक्ति समिति पूछेंगे तो जवाहरलाल नेहरू लगा देना है, और प्रांतीय संविधान समिति पूछे तब सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसके अलावा मूल अधिकारों संबंधित समिति के भी अध्यक्ष थे, अल्पसंख्यकों की समिति के भी अध्यक्ष थे आदि। नेक्स्ट, राजस्व व्यय और राजस्व प्राप्तियों के बीच का अंतर क्या कहलाता है? राजस्व व्यय और राजस्व प्राप्ति, इनके बीच जो अंतर होता है उसे राजस्व घाटा कहते हैं। क्या कहते हैं? राजस्व घाटा। यानी जब राजस्व व्यय ज्यादा हो जाए, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, राजस्व व्यय ज्यादा हो जाए राजस्व प्राप्ति से, राजस्व प्राप्ति से, तब ये राजस्व घाटे का की शक्ल ले लेता है, राजस्व घाटा कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट, जब कोई अर्थव्यवस्था संसाधनों का कुशलतापूर्वक उत्पादन करने में कब सफल होती है? कोई भी अर्थव्यवस्था संसाधनों का कुशल कुशलतापूर्वक उत्पादन करने में कब सफल होगी? जब संसाधनों को बर्बाद किए बिना वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन किया जाता है तब। संसाधन चूंकि सीमित हैं, संसाधन सीमित हैं, रिसोर्सेज जो हैं वो लिमिटेड हैं, एंड हमारी वांट्स जो है, आवश्यकताएं बहुत असीमित हैं, तो इसलिए कुशलतापूर्वक उनका हम क्या करेंगे? दोहन करेंगे, कुशलतापूर्वक उनका इस्तेमाल करेंगे। ए ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट, समष्टि अर्थशास्त्र यानी मैक्रो इकोनॉमिक्स के अध्ययन का विषय किस सिद्धांत पर आधारित है? बात हो रही है समष्टि अर्थशास्त्र की। अर्थशास्त्र के दो प्रकार होते हैं, व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र। व्यष्टि अर्थशास्त्र में केवल इंडिविजुअल लेवल पर बात की जाती है, व्यक्तिगत स्तर पर बात की जाती है, लेकिन जब हम समष्टि की बात करते हैं तो होल वे में बात होती है। जैसे राष्ट्रीय आय, तो राष्ट्रीय आय का सिद्धांत ये समष्टि अर्थव्यवस्था के अंतर्गत है। ए ऑप्शन आपका इसमें सही।
A A option. Next question, Bharat के उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए निर्वाचक मंडल कौन बनता है? केवल संसद सदस्य। अभी मैंने बताया कि केवल संसद के सदस्य ही उपराष्ट्रपति के इलेक्शन में भाग लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का पिता किसे कहा जाता है? Father of Indian constitution, father of Indian constitution किसे कहा जाता है? सौरभ राज जी, अजीजा, सुरेंद्र कुमार, दीपक कार्तिक, बताएं। मुस्कान सिंह। चलिए, इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो भारतीय संविधान का पिता किसे कहा जाता है दोस्तों? तो पिता कहा जाता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को। क्यों? क्योंकि ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, प्रारूप समिति के, ड्राफ्टिंग कमेटी के प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, इसलिए इन्हें संविधान का पिता कहा जाता है। सी ऑप्शन। नेक्स्ट, भारतीय संसद की संप्रभुता प्रतिबंधित है किसके द्वारा? बताइए। संसद की संप्रभुता का मतलब है संसद कोई भी कानून बना सकती है, संसद कुछ भी संशोधन संविधान में कर सकती है, लेकिन लेकिन मूल ढांचा नष्ट नहीं होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बताया गया है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब जुडिशियल रिव्यू से ये क्या है, संप्रभु नहीं है। अगर संसद कोई काम कर सकती है तो उसका जुडिशियल रिव्यू हो सकता है, न्यायिक समीक्षा। नेक्स्ट, माल्थस के अनुसार किसी देश की जनसंख्या में वृद्धि होती है अंकगणितीय रूप से, बीजगणितीय रूप से, ज्यामितीय रूप से या स्थिर दर पर। माल्थस के अनुसार किसी देश की जनसंख्या वृद्धि कैसी होगी? तो जनसंख्या वृद्धि होती है एक से दो बनते हैं, दो से चार होते हैं, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, ऐसे होता है ना। तो यानी कि बीजगणितीय रूप से, ज्यामितीय रूप से इसका बढ़ता है। सी ऑप्शन, बीजगणितीय नहीं होगा, ज्यामितीय रूप से पॉपुलेशन ज्यामितीय रूप से बढ़ रहा है, रिसोर्सेज अर्थमेटिक रूप से, अंकगणित रूप से। क्लियर? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताएं, निम्नलिखित में से कौन प्लास्टिक मुद्रा के रूप में प्रचलित है? प्लास्टिक मुद्रा, बात हो रही प्लास्टिक मुद्रा की, तो प्लास्टिक मुद्रा एटीएम कार्ड हो जाएगा, कागजी नोट, बैंक चेक। बात हो रही है प्लास्टिक मुद्रा की, तो इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या आएगा दोस्तों? एटीएम आएगा। एटीएम कार्ड आ गया, डेबिट कार्ड आ गया, क्रेडिट कार्ड आ गया, ये सभी प्लास्टिक मनी है। अगर आपसे पूछा जाता है स्मार्ट मनी क्या है, ठीक है ना, अगर आपसे स्मार्ट मनी पूछा जाता तब आप लगाते क्रेडिट कार्ड। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वैश्वीकरण के लिए एक बाधा के रूप में कार्य करता है? वैश्वीकरण, ग्लोबलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन को हानि सबसे किससे है? तकनीकी से, बहुराष्ट्रीय कंपनियों से, मुक्त व्यापार से या आयात शुल्क से?
क्या आंसर होगा? दीपक कार्तिक जी बताएं, किरण पांडे, संजू गोपू ब्लॉक एटीएम बता रहे हैं। तो बाधा के रूप में नफीसा खातून ने सी ऑप्शन बताया, बिल्कुल सही जवाब है। मुक्त व्यापार इसके बाधा के रूप में कार्य नहीं करेगा, बल्कि आयात शुल्क काम करेगा। अगर आप आयात शुल्क ज्यादा लगाते हैं तो, तो प्राइस जो है प्रोडक्ट का क्या हो जाएगा, कीमत ज्यादा हो जाएगी, और जब कीमत ज्यादा हो जाएगी तो इसका डिमांड कम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डिमांड कम हो जाएगा। नेक्स्ट, कश्मीर के इतिहास में कौन सी पुस्तक संबंधित है? राजतरंगिणी, पंचतंत्र, विक्रमोर्वशीयम, मालविकाग्निमित्रम। तो कश्मीर के इतिहास पर लिखने वाले लेखक थे कलहड़, जिन्होंने राजतरंगिणी बुक की रचना की है। तो यहाँ पे कलहड़ बिल्कुल सही जवाब, राजतरंगिणी उस बुक का नाम है जिसमें कश्मीर के इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है और साथ ही साथ उत्तर भारत के इतिहास के बारे में भी जानकारी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस नदी को दक्षिण गंगा कहा जाता है? किस नदी को दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है? ताप्ती, नर्मदा, कृष्णा, गोदावरी। जल्दी बताइए सभी लोग, क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन होगा। सोनी कुमारी जी डी बता रही हूँ, गोदावरी। तो दक्षिण गंगा के नाम से गोदावरी प्रसिद्ध है, बिल्कुल सही बात है। कहाँ से निकलती है? त्र्यंबक की पहाड़ी से निकलती है दोस्तों। कहाँ से? त्र्यंबक की पहाड़ी से निकलती है और जा करके और जा करके कहाँ पर? तो ये जो है बंगाल खाड़ी में जाके गिर जाती है। इसे ही वृद्ध गंगा या बूढ़ी गंगा के नाम से जाना जाता है, बूढ़ी गंगा या वृद्ध गंगा के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? ये तो सवाल हो चुका है। क्वेश्चन पढ़िए और आंसर करिए। दोआब के बारे में सवाल है। दोआब का मतलब होता है दो नदियों के बीच का क्षेत्र या बीच का मैदान। दोआब और नदियों के बारे में बात है। बीच दोआब, ब्यास और सतलज बिल्कुल सही बात है। बारी दोआब, रवि, रावी और ब्यास तो बिल्कुल सही है। रचना दोआब रावी और झेलम नहीं होगा, बल्कि रावी और चिनाब के बीच में स्थित है। रावी और चिनाब के बीच में रचना दोआब स्थित दोस्तों। चार दोआब स्थित है चिनाब और झेलम के बीच। ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? मिलान सही करना है, मिलान सही करना है, करेक्ट ऑप्शन चुनना है from the codes given below. तो एक और दो, बारी दोआब सही है, रचना दोआब सही गलत है, बीस दोआब बिल्कुल सही है, चार दोआब चिनाब और झेलम भी संबंधित है। एक दो चार होगा, यानी कि सी ऑप्शन। क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन इसमें सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की प्रांतीय, ये तो हो गया, कई बार सवाल आ गया। भारत और म्यांमार के बीच सीमा निर्धारित करने वाली पर्वत श्रेणी कौन सी है?
क्या होगा आंसर? भारत और म्यांमार सवाल पूछा जा रहा है, भारत और म्यांमार के बीच सीमा निर्धारित करने वाली श्रेणी कौन सी है? तो इसमें पटकोई और अराकान योमा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट, यहां फिगर में आप लोग देख सकते हैं, ये है पटकाई रेंज और इस तरफ आप पाएंगे अराकान योमा, ठीक है। तो Patkai range and Arakan Yoma जो है भारत और म्यांमार के बीच में, चाइना नहीं होगा, यहाँ गलत लिखा है, म्यांमार हो, हो जाएगा, म्यांमार के बीच में बॉर्डर शेयर करता है। नेक्स्ट, संयुक्त राज्य अमेरिका में सिलिकॉन वैली अवस्थित है, Florida, Colorado, New Jersey, California या फिर फ्लोरिडा में। तो भी उसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सिलिकॉन वैली, आप लोगों को याद कर लिया होगा, ये हो जाएगा क्या, तो कैलिफोर्निया में, कैलिफोर्निया में बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। सिलिकॉन वैली अपनी कंप्यूटर चिप्स के लिए जानी जाती है, उनके निर्माण के लिए जानी जाती है, और सिलिकॉन वैली कहाँ पर, कैलिफोर्निया प्रांत में स्थित है। अगर मैं पूछूं भारत का, भारत की सिलिकॉन वैली किसे बोला जाता है, तो आप लोग क्या बताएंगे, बताएं? भारत की सिलिकॉन वैली कौन बताएगा? तो भारत की सिलिकॉन वैली बोला जाता है किसको, किसको बोला जाता है दोस्तों? बेंगलुरु को, कर्नाटक। नेक्स्ट, यहां पर देख सकते हैं कि जो सिलिकॉन वैली है, सिलिकॉन वैली है वहां पे सैन फ्रांसिस्को में, कहां पर, सैन सॉरी कैलिफोर्निया के ही सैन फ्रांसिस्को में, ठीक है, ये भी सवाल पूछा जाता है, सैन फ्रांसिस्को, कैलिफोर्निया के ही सैन फ्रांसिस्को में। क्लियर। नेक्स्ट, कौन सा कथन सही है इसमें बताना है आपको, कौन सा कथन बिल्कुल सही मैच है? हल्दिया ओडिशा में है, पारादीप पश्चिम बंगाल में, कांडला गुजरात में, मरमोगांव कर्नाटक। हल्दिया की बात किया जाए तो कोलकाता हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कोलकाता। पारादीप की बात किया जाए तो ओडिशा हो जाएगा, ओडिशा का बंदरगाह है। कांडला गुजरात बिल्कुल सही है, मरमुगांव कर्नाटक बिल्कुल सही है। तो इसमें सही कथन है पूछ, पूछ रहा है, तो सही कथन इसमें क्या हो जाएगा, सही कथन कांडला गुजरात बिल्कुल सही। मरमुगांव कहाँ पर है, गोवा में, कर्नाटक में नहीं, गोवा में स्थित है मरमुगांव। और सही जवाब हो जाएगा कांडला, क्यों, क्योंकि कांडला गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट, ये भारत कुछ प्रमुख पोर्ट हैं और किन किन क्षेत्रों में है, इस फिगर के द्वारा आप लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट, अगला सवाल है, सूर्य ग्रहण होता है, हो चुका है सवाल, भारत म्यांमार हो चुका है। भारत की मानक समय रेखा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कितने राज्यों से होकर के गुजरती है, यह सवाल पूछा जा रहा है कि भारत की जो मानक समय रेखा है वो कितने राज्यों से होकर गुजरेगी, छह, चार, पांच या फिर तीन।
तो मानक समय रेखा भारत की पूछ रहा है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम आईएसटी कहां से गुजरती है? मिर्जापुर से। कहां से? मिर्जापुर से। कितना है भैया? साढ़े बयासी डिग्री, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा है। साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को इंडियन स्टैंडर्ड टाइम माना जाता है और ये भारत के पांच राज्यों से गुजरती है। कहाँ से? पांच राज्यों से गुजरती है, तो इसलिए सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देख सकते हैं, जैसे बात करेंगे सबसे पहले मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश आ जाएगा, फिर मध्य प्रदेश, फिर क्या तो छत्तीसगढ़, फिर उड़ीसा और लास्ट में आंध्र प्रदेश। ये पांच स्टेट से होकर के साढ़े बयासी डिग्री रेखा गुजरती है। और किस शहर से गुजरेगी? तो मिर्जापुर से होकर गुजरती है, मिर्जापुर। क्लियर? नेक्स्ट, इसका आंसर बताएं सभी साथी। राम सेतु किस जलडमरूमध्य में यानी किस स्टेट में स्थित है? तो राम सेतु के बारे में सवाल है, इसे एडम ब्रिज भी बोला जाता है दोस्तों, और ये किसको अलग करता है या जोड़ता है, कनेक्ट करता है इंडिया को, यानी भारत को श्रीलंका से जोड़ता है, भारत को श्रीलंका से जोड़ता है दोस्तों, नाम याद रखेंगे। और राम सेतु किस जल संधि में? तो पाक जलडमरूमध्य। पाक जलडमरूमध्य दो वाटर बॉडीज को जोड़ता है, बे ऑफ बंगाल को गल्फ ऑफ मन्नार से, बे ऑफ बंगाल को गल्फ, गल्फ ऑफ मन्नार से कनेक्ट करता है, ठीक है, और सेपरेट करेगा इंडिया को श्रीलंका से। तो नेक्स्ट यहां पर देख सकते हैं फिगर के द्वारा कौन सी जल संधि है, तो पाक जल संधि है। ये है आपका राम सेतु। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर किस नदी के तट पर स्थित हो जाएगा? अलकनंदा, मंदाकिनी, भागीरथी, गंगा। चार ऑप्शंस आपके सामने। निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? तो बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित दोस्तों कहां पर? तो अलकनंदा हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। अगर बात करते हैं मंदाकिनी की, तो मंदाकिनी के बगल में केदारनाथ का मंदिर स्थित है। केदारनाथ का मंदिर मंदाकिनी नदी के तट पर और अलकनंदा के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर चंबल नदी नहीं बहती है? किस राज्य से होकर चंबल नदी नहीं बहती है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात। तो इसका सही जवाब हो जाएगा गुजरात। गुजरात से होकर नहीं बहती, बाकी मध्य प्रदेश से निकलती है, राजस्थान में बहती है, उत्तर प्रदेश में जाकर के यमुना से मिल जाती है। तो तीनों स्टेट इससे एसोसिएटेड हैं, लेकिन गुजरात से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। गुजरात में बिल्कुल ये नदी नहीं बहती है। क्लियर? चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों, हम बात करेंगे आपके बैच के रिगार्डिंग अगर आप इस बैच से जुड़ना चाहते हैं social science paper one nine ten के लिए, तो जनक बैच है, आज से शुरू हुआ थे, आज से इसकी शुरुआत है कितने बजे से, तो सेवन पी एम से, शाम सात बजे से रात साढ़े आठ बजे तक की क्लास आपकी पेड क्लास आज होने वाली है। कैसे इससे जुड़ेंगे तो मैं ब-, ब-, पहले बता देता हूं। तो गूगल में जाएंगे, गूगल में जा करके ध्यान देखिएगा, गूगल में जा करके डालेंगे adda247। अब अड्डा A double D A two four seven डाला तो इस प्रकार से आपकी वेबसाइट खुल जाएगी, adda247 India largest vernacular learning platform. इस पर करेंगे क्लिक। जब आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देखिए, अगर लैपटॉप में खोलते हैं या टैबलेट में खोलते हैं तो ये पेज खुलेगा पूरा, ठीक है। यहाँ पे ऑल कोर्सेज लिखा रहेगा, इसी ऑल कोर्सेज पर क्लिक करेंगे। और अगर मोबाइल फोन में जाके गूगल मोबाइल, मोबाइल फोन से ले रहे हैं तो स्टेट एग्जाम्स का एक ऑप्शन आ जाएगा। स्टेट एग्जाम्स के ऑप्शन में जाइए, क्लिक करिए यहाँ पर, तो देखेंगे Bihar Mahapack, Bihar S T T paper two, Bihar S B S S C inter level. आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे पाएंगे Bihar S T T paper one, देख रहे हैं Bihar S T T paper one लिखा है। अब इसी पर क्लिक कर दीजिए। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सारे बैचेज आपके सामने हो जाएंगे। चाहे बात करें महापैक की, ये भी आ जाएगा। म्यूजिक का कंप्लीट बैच आपको आज से शुरुआत हो रही है। Social Science, ये है Social Science का बैच, इस पर क्लिक करिए। जैसे आप क्लिक करेंगे तो मोबाइल में कैसे दिखाएगा, मोबाइल में अगर आप देखेंगे जनक बैच तो इस प्रकार से देखिए, जनक बैच पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखी रहेगी फीस, फीस, यहाँ पे लिखा रहेगा बाय नाउ, बाय नाउ, और इसी फीस के सामने लिखा रहेगा मोर ऑफर्स। क्या लिखा रहेगा, मोर ऑफर्स लिखा रहेगा दोस्तों। और इसी मोर ऑफर्स पर जब आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर पूछेगा इंटर कूपन कोड। क्या पूछेगा, इंटर कूपन कोड पूछेगा, ठीक है। यानी अगर लैपटॉप से कर रहे हैं, टैबलेट से, तो यहाँ बाय नाउ पे क्लिक करेंगे तो यही वाला पूरा खुल जाएगा। कूपन कोड पूछ रहा है, देखिए कूपन कोड अवेलेबल ऑफर्स में, तो कूपन कोड पर क्लिक करिए और कूपन कोड में जाकर के अपना कूपन कोड लगा दीजिए वाई सेवन टू एट। देखिए कैसे वाई सात सौ अट्ठाईस, यहाँ पर जाकर इंटर कूपन कोड में वाई सात सौ अट्ठाईस लगा देंगे। कोई सा भी बैच लेना है तो पूरा कंप्लीट बैच आपको मिलेगा, चाहे म्यूजिक हो, Social Science हो, अब मैथ हो, टीचर कुछ भी हो, कंप्यूटर साइंस, सब कुछ। तो वाई सेवन टू एट याद रखना नाम। अब अप्लाई करेंगे, जब आप अप्लाई करेंगे फीस हो जाएगी कम। कितने मिल रहा है अभी, तो आज तो ऑफर भी है, मिल रहा है आपको केवल सोलह सौ उन्यासी रुपये में, ठीक है। सोलह सौ उन्यासी रुपये में ये आपको कंप्लीट बैच मिल रहा है। आज से स्टार्ट है, कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पर आकर जब कंटिन्यू करेंगे तो आपसे आपका डिटेल पूछेगा, पूरा नाम पूछे, पूछ रहा है, फोन नंबर पूछ रहा है, ईमेल आईडी पूछ रहा है। जब ये तीनों चीज़ें आप मेंशन करेंगे, तीनों चीज़ें लिख देंगे, तो फिर कंटिन्यू करेंगे तो फीस पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे कि यूपीआई, ऐसे ऑप्शन आ जाएगा यूपीआई का। यूपीआई पे क्लिक करेंगे तो गूगल पे, फोन पे, पेटीएम ऐसे सब खुल जाएगा। मान लीजिए आप गूगल पे चलाते हैं, गूगल पे पर क्लिक करेंगे और उसके बाद पे नाउ का ऑप्शन आ जाएगा कि फीस पेमेंट आप करेंगे। जैसे ही फीस पेमेंट करेंगे तो आप इस बैच से जुड़ जाएंगे। अब उसके बाद क्या करना है, उसके बाद करेंगे आप adda247 का ऐप इंस्टॉल करेंगे, ऐप, ठीक है। प्ले स्टोर से भी आप कर सकते हैं या फिर इसी डिस्क्रिप्शन में नीचे देखिए ऐप इंस्टॉलमेंट का आ, लगा हुआ दिया गया होगा लिंक, उस लिंक पर क्लिक करेंगे सीधा एप्लीकेशन हो जाएगा। जब आप इंस्टॉल करेंगे, गूगल साइन इन वगैरह कर लेंगे तो आपको दिखेगा कि आपने जनक बैच परचेज किया हुआ है। जाइए नोटिफिकेशन ऑन करिए और शाम से बिल्कुल तैयार हो जाते हैं, पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। ऐसे ही कोई भी बैच आप लेंगे रविंद्र जी, कोई भी बैच लेना है, किसी भी सब्जेक्ट का लेना है तो ध्यान रखना है कूपन कोड, क्योंकि यहाँ पर बहुत कंफ्यूजन होती है कूपन कोड को लेकर के। कूपन कोड को लेकर बहुत कंफ्यूजन होती है स्टूडेंट्स में। बैच तो ले लेते हैं लेकिन उनको कूपन कोड नहीं दिखता है, तो कूपन कोड यही है आपका वाई सेवन टू एट। फिर से मैं कहना चाहूंगा वाई सात सौ अट्ठाईस कूपन कोड ये आपका है, इसी कूपन कोड को अप्लाई करना है, ठीक है। तो आज क्लास यहीं तक होती है। अभी फिर से अभी क्लास होगी पाँच बजे से छह बजे तक संपूर्ण जीके जीएस की bssc इंटर लेवल के लिए, ठीक है। तो मिलते हैं अभी तुरंत दस मिनट बाद आपसे। Thank you so much and जय हिंद जय भारत दोस्तों। जल, जल्दी से जुड़ जाइए, प्रोसेस पूरा देख लीजिएगा, कूपन कोड ही लगाना है, ठीक है। तो आज शाम से आपका बैच स्टार्ट हो रहा है, म्यूजिक वाला भी स्टार्ट हो रहा है और साथ ही साथ दोस्तों ये Social Science का भी बैच आज से ही स्टार्ट हो रहा है। Thank you.